Real estate में इन्वेस्टमेंट करते हुए हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो जो भी प्रॉपर्टी खरीदे, जो भी प्रॉपर्टी परचेज़ करे, उसे पता हो कि प्रॉपर्टी की location क्या है, कहाँ पे लोकेटेड है। इवन दो सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस जो लोगों की होती है वो होती है इंस्टॉलमेंट प्लॉट बाय करना, क्योंकि आपको अपनी प्लॉट की जो रिमेनिंग अमाउंट होती है वो पे करने के लिए एक सर्टन ड्यूरेशन का टाइम मिल जाता है जिसमें आप अपनी ईजिली इंस्टॉलमेंट क्लियर कर सकते हैं। और सेकंड ऑप्शन आपका हमेशा प्रेफरेंस ये रहती है कि मुझे location वाला और बैलेटेड प्लॉट मिले। तो same goes for new metro city के new metro city में अभी आने वाले दिनों में, आज से चार दिन बाद, आज सिक्सटीन ऑफ अगस्त है, ट्वेंटी ऑफ अगस्त को new metro city gujar khan में बैलेटिंग होने जा रही है। तो जिन भी इंडिविजुअल्स ने पहली कैटेगरी के जो प्लॉट आए थे, पाँच मरला, सात मरला, दस मरला और कनाल के प्लॉट जो इनिशियल रेट्स पे आए थे, उनको अगर सबमिट करवा दिए फाइल तो उनका नाम बैलेटिंग में आ जाएगा, यानी कि ट्वेंटियथ को उनको प्लॉट नंबर एलोकेट हो जाएंगे और जो मेंबर्स अपनी बैलेटिंग की अमाउंट क्लियर करेंगे उनको प्रॉपरली प्लॉट नंबर एलोकेट होकर उनको location मिल जाएगी। इसका पोजीशन तकरीबन पाँच माह बाद में आ जाएगा, पाँच माह के अंदर अंदर इसका जो साइट पर डेवलपमेंट है मुकम्मल हो जाएगी। लेकिन इसमें टाइम जो फाइल सबमिट करवाने का वो बाकी चार दिन है। इसके बाद आपको बैलेटेड फाइल नहीं मिलेगी, आपको बैलेटेड फाइल किसी से प्रॉफिट देके रीसेल में एक्वायर करनी पड़ेगी। वैसे बैलेटेड फाइल जो सोसाइटी से डायरेक्ट आपको मिलनी है उसके लिए आपको ट्वेंटी तक का टाइम है कि आप फ्रेश फाइल किसी भी इंडिविजुअल से बाय करें और फ्रेश फाइल की सबमिशन करें ट्वेंटी से पहले पहले, यानी अगले तीन दिनों के अंदर अंदर आप उसकी सबमिशन करें तो आपका नाम बैलेटिंग में आ जाएगा। ये तो की पहली बात। अब इसमें दूसरी बात यह आती है कि बैलेटिंग का फ़ायदा क्या होगा, यानी कि जिन मेंबर्स को प्लॉट को नंबर फाइल को प्लॉट नंबर लग जाएंगे उसका फ़ायदा क्या होगा। अब देखें, फाइल और प्लॉट में एक फ़र्क होता है। फ़र्क ये होता है कि फाइल को प्लॉट नंबर नहीं लगा होता, स्ट्रीट नंबर नहीं होता, ब्लॉक नंबर नहीं होता। तो file is basically a promise कि मैं आपको एक प्लॉट दूंगा। फॉर एग्जांपल कि मैं new metro city की मैनेजमेंट हूँ, तो मैंने आपको अगर फाइल बेची है तो फाइल बेचने का मकसद ये है कि आपके साथ मैं एक प्रॉमिस बेच रहा हूँ कि हाँ मैं आपको इतनी ड्यूरेशन बाद एक प्लॉट ज़मीन पे इतना साइज़ का प्लॉट, यानी कि इतना फ्रंट, इतना बैक, इतनी डेप्थ, इतनी साइज़ का प्लॉट आपको ऑन ग्राउंड डिलीवर करूंगा। ये एक प्रॉमिस होता है। जब आपको बैलेटिंग के बाद प्लॉट नंबर एलोकेट होता है तो उसमें आपको हंड्रेड परसेंट उस प्रॉमिस की अश्योरिटी हो जाती है कि यस मेरा ये प्लॉट है, मैंने जो फाइल खरीदी थी इंस्टॉलमेंट पे, अब उस फाइल के ऊपर एक प्लॉट नंबर एलोकेट हो गया है। लेट्स से जी मेरा ब्लॉक ए में प्लॉट निकला, स्ट्रीट वन पे, स्ट्रीट टू, स्ट्रीट थ्री, किसी जगह पे भी। अब मुझे उस स्पेसिफिक टेरिटरी का पता है, मैं गूगल अर्थ से बैठ के या साइट पे जाके ज़मीन पे खड़ा होकर देख सकता हूँ कि हाँ ब्लॉक ए के अंदर स्ट्रीट नंबर वन के अंदर ये प्लॉट जो है ये मेरा प्लॉट है। डेवलप नॉन डेवलप वो एक सेपरेट बात है, लेकिन फाइल और प्लॉट में जो मेन फ़र्क होता है वो ये होता है कि डेवलप सॉरी प्लॉट में आपको ऑन ग्राउंड पता होता है कि आपका प्लॉट की location क्या है और फाइल में आपको ये पता नहीं होता। तो आपके पास टोटली चार दिन का टाइम है, चार दिन के अंदर अंदर आप new metro city gujar khan की बुकिंग करवा के जो प्लॉट्स हैं पाँच मरला, सात मरला, आठ मरला, दस मरला, चौदह मरला और कनाल के प्लॉट्स आप बुकिंग करवा के अपने प्लॉट को नंबर लगवा सकते हैं और बाकी उसकी जो रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट्स हैं वो बाकी रिमेनिंग टाइम में क्लियर कर सकते हैं। So this was it from today. अगर आपको new metro city gujar khan में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप हमारी वेबसाइट विजिट करना चाहें तो W W W dot Makaan Solutions dot com. आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।